अब एक नया कांड, नई घटना, वो भी दिन दहाड़े सामने आई है। जैन परिवार पर फिर से हमला हुआ है। हर थोड़े दिन बाद कोई न कोई घटना जैनों के साथ घट ही जाती है। घटना मेरठ की है। स्पोर्ट्स कारोबारी धन कुमार जैन के बेटे नवीन कुमार जैन अपने पुत्र को स्कूल छोड़कर वहीं से वॉकिंग के लिए निकल पड़ते हैं। घर की गेट बाहर से खुली ही रहती है, जिसे घर लूटने वाले चोरों ने पहले ही घर की रेकी करके पता कर लिया था कि बेटा सुबह में वॉकिंग के लिए निकल जाता है और उस समय गेट खुली रहती है, इसलिए घर के अंदर जाने का ये सही समय है। प्लान के मुताबिक दो नकाबपोश बदमाश आते हैं और सबसे पहले उनके छोटे बेटे के कमरे में जाते हैं और उसको बांधकर दरवाज़ा बंद कर देते हैं। उसके बाद वे स्पोर्ट्स कारोबारी धन कुमार जैन के कमरे में आते हैं और लूटपाट शुरू कर देते हैं। ये देखकर धन कुमार चिल्लाना शुरू करते हैं और ये नकाबपोश उन्हें चिल्लाता देख उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर देते हैं, गोलियां चला देते हैं। गोलियों की आवाज़ से उनकी पत्नी अंजू जैन उठ जाती है और वो भी चिल्लाना शुरू कर देती है। नकाबपोश उन पर भी गोली दागना शुरू कर देते हैं। दादी की चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उनकी पोती आशी जैन वहां आती है तो नकाबपोश हत्यारे आशी जैन को भी बांधकर कमरे में बंद कर देते हैं और लूटपाट जारी रखते हैं। उसके बाद दूध वाला आता है और वो दूध देने के लिए आवाज़ लगाता है तो वे हत्यारे दूध वाले को भी रस्सी से बांधकर कमरे में बंद कर देते हैं। इस बीच जैसे तैसे आशी अपनी रस्सी खोलने में कामयाब हो जाती है और अपनी मम्मी को फ़ोन में सारी बात बता देती है। जब तक वे घर आते हैं तब तक लुटेरे लूटपाट करके फरार हो चुके होते हैं। पुलिस अपराधियों को ढूंढ रही है। धन कुमार जैन की पत्नी अंजू जैन सीरियस है, उन्हें कई गोलियां लगी है। तो अब रात ही नहीं दिन भी सुरक्षित नहीं है। दिन दहाड़े ऐसी हत्या हत्या समझ से परे है। ऐसा लगता है जैन लोग लोगों को चुभ रहे हैं, उनकी नज़रों में आ रहे हैं, उनसे जल रहे हैं, उनकी संपन्नता, समझदारी, काबिलियत पर। आपको क्या लगता है क्यों हो रहे हैं जैनों पर इतने हमले? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।